दलित युवक से लव मेरिज करने के बाद शोशल मीडिया के जरीए चर्चाओं में आई बीजेपी विधाय की बेटी साक्षी मिश्रा एक बार फिर से चर्चा में हैं दरसल 17 अक्टूबर को पूरे देश में पूरे रिती रिवाद के साथ करवा चौथ का पावन पर्व मनाया गया ऐसे में बीजेपी विधायक राजेश मिश्रा की बेटी साक्षी मिश्रा ने भी करवा चौथ का पहला व्रत रखा और शोशल मीडिया में एक तस्वीर शेयर की शोशल मीडिया में साक्षी और उनके पती अजितेश की तस्वीर काफी वाइरल हो रही है 17 अक्टूबर को करवा चौथ के दिन साक्षी मिश्रा ने अपने पती अजितेश के लिए पहला करवा चौथ का व्रत रखा इस मौके पर साक्षी अपनी मा को याद कर भावुख हो गई साक्षी ने कहा कि मैं भगवान से यही मांगती हूँ कि अगला कर्वा चोथ में अपने घर पर बरेली में मनाऊँ गौर्तलब है कि बरेली से बीज़पी के विधायक राजेश मिश्रा की बेटी साक्षी मिश्रा ने दलित युवक अजितेश से लबमेरिश करने के बाद 10 जुलाई को सोचल मीडिया पर वीडियो जारी किया था उसने उसने अपनी जान का खत्रा बताया था इसके अगले दिन यानिकी 11 जुलाई को साक्षी ने एक और वीडियो जारी कर पिता राजेश मिश्रा भाई विक्की भरतॉल और पिता के करीबी से जान का खत्रा बताया था ये दोनों ही वीडियो काफी वाइरल हुए थे और कई दिनों तक चल्चा में भीर रहे थे